ABPS NEWS.
नमस्कार, मैं शिल्पी त्रिपाठी एबीपीएस के खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे गांव के विकास और पंचायत को लेकर। हमारे साथ मौजूद हैं देवरिया के भाजपा विधायक जनमेजय सिंह। विधायक जी, आपको बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
विधायक जी, ये बताइए कि केंद्र की सरकार बनने के बाद सांसदों ने एक ही गांव को गोद लिया था कि गांव के विकास के लिए, लेकिन उसका जिम्मेदार ग्राम प्रधान को ठहरा जा रहा है, ऐसा क्यों है?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। हमारे यहाँ प्यासी गांव को लिया गया था। देवरिया के सांसद ने रामपुर कारखाना विधानसभा में और प्यासी गांव में उन्होंने माननीय कलराज मिश्रा जी पहले मंत्री थे, वो सांसद हैं वहाँ के, उन्होंने उस गांव को विकास किया पर वहाँ सौर ऊर्जा से लेकर के सोलर लाइट से लेकर पूरे गांव को विकास किए हैं और वहाँ पर आरओ लगवाए हैं पानी पीने के लिए जनता के लिए, रोड सड़क बनवाए हैं, उसका क्या नाम है, प्राथमिक केंद्र भी खुलवाने का काम किए हैं और गांव में शौचालय जो है घर का जो ओडीएफ कर, गांव कराने का काम किए हैं।
जो आवास योजना चल रही है इसके तहत कि इससे ग्राम प्रधान का कोई लेना देना नहीं है, ऐसा क्यों है?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। उसमें ऐसा है कि ग्राम प्रधान को लेना देना नहीं है, लेकिन उसका जो एक मानक बना हुआ है और जो आर्थिक रूप से जो कमज़ोर है और जो मेरी सरकार नहीं थी 2012 सात 2012 में उसका जो हुआ था आर्थिक सर्वेक्षण हुआ था और उस आर्थिक सर्वेक्षण में जिसका जो जो गांव आया है, जो जो व्यक्ति आया है कमज़ोर है, उसी का आवास बन रहा है।
विधायक जी, कई बार ये देखा गया कि ग्राम प्रधान के के खिलाफ आम आदमी शिकायत कर देता है, लेकिन शिकायत के बाद वो शिकायत झूठी पाई जाती है, तो उसके लिए जो आम आदमी के, के लिए कार्रवाई क्यों नहीं की जाती?
ये बात गलत है। ग्राम प्रधान की जहाँ तक बात है सही बात है, जो सही धरातल की मैं बात कर रहा हूँ। अभी जो बिगड़ा हुआ है, पहले जो था सरकार थी समाजवादी पार्टी का, और समाजवादी पार्टी की सरकार में बिना रुपया लिए कोई काम नहीं होता था। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है उत्तर प्रदेश में अब, और ग्यारह महीना की सरकार हुई, अभी ग्यारह महीना करीब हुआ, अब जाकर धीरे धीरे ठीक हो रहा है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अभी मैं एकदम थोड़े कहूँगा कि नहीं, लोग जनता पैसा नहीं दे रही है, ले रही है, इसको तो मुझे कहने के मुझे हक नहीं है, लेकिन ये जरूर कहूँगा कि सुधार हो रहा है बहुत काफी।
विधायक जी, कई प्रदेशों में ग्रामीणों को, गांव के जो किसान लोग हैं उनके लिए बिजली फ्री दी जा रही है, मुफ्त में दी जा रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश में ऐसा नहीं है, ऐसा क्यों है?
देखिए, उत्तर प्रदेश में समाजवादी और बहुजन समाज पार्टी की सरकार थी। ट्यूबवेल जो 500 मीटर तक फ्री था लगाने के लिए जनता को मिलता था, लेकिन वो ट्यूबवेल को लगाने के लिए सरकार सरकार दोनों सरकारों ने बंद कर दिया था। किसानों का अगर किसान लगाना चाहता है तो उसको पैसा देना पड़ता था। मेरी सरकार हुआ है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब हुआ तब जा कर के खत्म हुआ है कि 500 मीटर तक किसान अपना लाइन ले जा सकते हैं और बिजली कनेक्शन है। जहाँ तक बिजली के माप का है, अभी आपने देखा किसानों का एक लाख रुपए का कर्जा पूरे प्रदेश में माफ हुआ है, यह सबको विदित है और किसानों के हित में हमारी सरकार काम कर रही है। आलू का है, आलू पर आलू के लिए भी हमारी सरकार उसके नीति तय कर लिया है। आलू का भी है, गेहूं का है, धान का है। आज तक धान कोई पर साल जो आंधे साल जो सरकार थी समाजवादी पार्टी की सरकार में एक भी धान नहीं खरीदा गया। किसान बिचौलिए ले जा करके खरीदे, लेकिन मेरी सरकार गेहूं भी रिकॉर्ड एक एक उत्तर प्रदेश का रिकॉर्ड तो हुआ है कि गेहूं जो खरीदा गया है और धान भी खरीदा जा रहा है।
विधायक जी, बताइए कि गांव में जो ग्राम पंचायतें हैं, एक सचिव 10 से 12 ग्राम पंचायतों को संभालता है, लेकिन क्या आपकी नज़र में ये सही है? क्या एक ग्राम पंचायत पे एक सचिव होना चाहिए या 10-12 ग्राम पंचायत पे एक सचिव होना चाहिए?
एक ये बिल्कुल आपका सत्य बात है। एक एक जो सबल होते हैं, सचिव जो सबल होता है वह बारह गांव लेता है। बहुत बहुत सचिव है, एक ही गांव है, दो गांव है, लेकिन एक गांव अगर होता तो उस गांव का विकास होता हुआ आदमी देखता। यह मेरा मानना, आपका मानना है तो मेरा भी मानना है, लेकिन अभी कमी है, सब पूरा हो जाएगा। अब धीरे धीरे जो बिगड़ा माहौल है उसको ठीक किया कर रहे हैं जोगी जी मिलकर के, हमारे पंचायत राज मंत्री भूपेंद्र चौधरी जी, ये सब बिल्कुल ठीक हो रहा है।
विधायक जी बताइए, जो किसान, गांव के जो किसान हैं उनके लिए पशुधन ही उनका धन है, लेकिन गांव में पशु चिकित्सालय बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल नाममात्र भी नहीं है, इसके लिए आपकी सरकार क्या कर रही है?
पशु के जो कर रहे हैं आप बिल्कुल नहीं है, अब गांव में है, मेरे गांव में है, कई गांव में है, आप पशुशाला बिल्कुल है। और, और थी एक जरूर है कि पशु भी कम थे, अब जा कर के सरकार ने गो हत्या होता था। हम तो बॉर्डर पर रहते हैं, बिहार के बॉर्डर पर मेरा विधानसभा क्षेत्र है, और तमाम तस्करी होकर के गाय जो दुधारू गाय को ले आकर बिहार होते हुए बंगाल चली जाती थी। अब रोक लगा है। अब हमारे प्रदेश में दूध की भी नहीं कमी होगा, गायों की भी नहीं कमी होगा। और सरकार की नीयत है कि पूरे गौशाला के लिए अलग से बजट बजट भी आया, बजट में भी आया कि हम बढ़ाने का काम करेंगे, दूसरे प्रदेशों से भी राय लेंगे, बजट में हमारा आएगा।
विधायक जी बताइए कि बहुत सारे गाँव में ऐसा है कि अस्पताल तो हैं लेकिन उसमें डॉक्टर नहीं है, साफ सफाई नहीं है, ताले लगे हुए हैं। ये शहर के जो डॉक्टर हैं वो गांव जाना नहीं चाहते हैं या फिर इसके लिए सरकार कोई कदम नहीं उठा रही है?
नहीं नहीं, तो अभी अभी बहुत जल्दी ही सर, सरकार ने अभी ग्यारह सौ डॉक्टर नहीं ज्वाइन किया। अभी कल कल की बात है, कल हमारे स्वास्थ्य मंत्री ने जवाब दिया, नया भर्ती हुआ है। अब जा करके ये आपसे तो बता मैं दिया कि पहले महा बिगड़ा हुआ को ठीक करने में भी दो साल, कम से कम दो साल लगेगा। डॉक्टरों की भर्ती हो रही है, अध्यापकों की भर्ती हो रही है, सारे चीज़ों में हमारी सरकार नई भर्तियां करने जा रही है। और गांव में जो डॉक्टर नहीं रहते थे अब एकदम गांव में रहेंगे, हर पीएचसी पर रहेंगे।
विधायक जी बताइए कि आपके हिसाब से गांव में ऐसी कौन कौन सी ज़रूरत की चीज़ें होनी चाहिए जिसमें कि आम आदमी खुश रहे और अपने परिवार को भी खुश रख सके?
सबसे जरूरी तो हमारे क्षेत्र में, हमारे क्षेत्र की बात बता रहा हूँ, और देवरिया, देवरिया को कहा जाता था कि सोने का कटोरा गन्ने के की था, और बहुजन समाज पार्टी के सुश्री मायावती जी ने सारा चीनी मिलों को बेच दिया, कौड़ी के भाव बिक गया ये सब फैक्ट्रियाँ। हमारे जिले में केवल एक बॉर्डर पर प्रतापपुर फैक्ट्री चल रही, वो भी नाम बात की, और चौदह चीनी मिल देवरिया जिले में थी पहले। अभी इस समय बेदहाल किसान है और गन्ना की जो खेती होता था अब गन्ना बिल्कुल बंद हो गया। मैं तो मैं अभी छः तारीख को, छः इसी छः तारीख को माननीय मुख्यमंत्री जी से मांग किया कि एक चीनी मिल और एक मेडिकल कॉलेज देवरिया में और एक बाईपास, एक एक डिजिटल वहाँ अभी एक्सरे मशीन नहीं है, उसके लिए और तमाम मैंने मांग किया। माननीय हमारे मुख्यमंत्री जी ने इसको मांग लिया कि बिल्कुल देवरिया में चीनी मिल भी लगवाऊंगा, मेडिकल कॉलेज के लिए भारत सरकार को लिख दिया गया है और बाईपास के लिए भी, बाईपास, एक बाईपास तो मैंने, मेरी सरकार बनी है तब जा कर के नितिन गडकरी अभी गए थे 25 तारीख को, बाईपास एक बन रहा है और रिंग रोड मैं चाहता हूँ कि रिंग रोड बने। जाम की व्यवस्था हमारे देवरिया शहर में नगर में रहता है, उसको ठीक करने के लिए एक और मैं रिंग रोड बनाने का, रिंग रोड बनने जा रहा है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसकी स्वीकृति दी है, जल्द काम होगा।
विधायक जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल के माध्यम से आप ग्रामीण जनता को कोई संदेश देना चाहते हैं?
बिल्कुल मैं देना चाहता हूँ। मैं तो सब ग्रामीण जनता को ही चाहता हूँ, जब ग्रामीण का विकास होगा तब देश विकास होगा। ग्रामीण से सत्तर परसेंट जनता ग्रामीण में बसती है और मैं जनता से चाहूँगा यही, जनता को सबसे कि पहले तो सब लोग शौचालय बनाएं। सरकार अनुदान दे रही है बारह हजार और इसके मैं सरकार के माध्यम से भी मैं चाहूँगा, मैं तो दिया हूँ गांव में ही लिख करके अन्नपूर्णा में कि पूरा हो, ओडीएफ हो और पूरे गांव को सब पूरे क्षेत्र मेरा पहला मेरा यही काम है कि ओडीएफ हो, शौचालय बने, या मेरा काम हो। और विकास जो भी काम है, बहुत अभी काम पिछड़ा हुआ है। अभी हम लोग का नौ ग्यारह ग्यारह महीना हुआ, पहले भी मैं विधायक था, लेकिन काम के लिए हमारे लोग का क्षेत्र बिल्कुल जानबूझ करके कि भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, हम लोग के क्षेत्र में काम नहीं होता था। लेकिन हमारी पार्टी जब से बनी कोई भेदभाव नहीं है, सारे गांव को लिंकअप करने के लिए अभी बना है कि पीडब्ल्यूडी की सड़कें गांव में जाएंगी। जो मजरे पर नहीं पीडब्ल्यूडी सड़क है उस मजरे पर पीडब्ल्यूडी की सड़क का सारा एस्टीमेट आ रहा है। और मैंने दिया है पूरा, पूरा बाईपास के अलावा शहरों में दिया हूँ, अपने क्षेत्र में सड़क का दिया हूँ। कल ही अभी माननीय हमारे उप मुख्यमंत्री केशव मौर्य जी से मैं आदेश कराया एस्टीमेट के लिए। मैं क्षेत्र के विकास के लिए बिल्कुल तत्पर हूँ कि जब किसान खुशहाल रहेंगे तो हम लोग भी खुशहाल रहेंगे। बस यही था।
बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी आपका। तो ये तो थे देवरिया के भाजपा विधायक जनमेजय सिंह जी, जिन्होंने बड़ी सूझबूझ के साथ हमारे सवालों के जवाब दिए। आगे भी हम अन्य जनप्रतिनिधियों से आपको मिलवाते रहेंगे। तब तक शिल्पी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।